हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप सब? उम्मीद है कि आप सब बहुत अच्छे होंगे। आपके सामने आज यहाँ पर तीन नंबर्स दिखाई दे रहे हैं, बहुत ध्यान से देखिएगा। आज हम देखने जा रहे हैं कि आपके पर्सन आपके बारे में क्या सोचते हैं, उनका अगला कदम क्या होगा। यहाँ पर आपको तीन नंबर दिखाई दे रहे हैं, तो अगर आपके लाइफ में एक से ज़्यादा पर्सन है, मतलब होता है ना कभी-कभी इंसान रिलेशनशिप में रहता है, आप सबको भी पता है कि बहुत सारे लोग के साथ रिश्ता रहता है लोग का, तो अगर ऐसा कुछ आपके साथ है तो आप एक से ज़्यादा पर्सन के लिए भी देख सकते हैं। हम देखने जा रहे हैं, आपको टॉपिक पता ही चल गया है कि वो आपके बारे में क्या सोच रहे हैं, साथ में उनका अगला स्टेप क्या होगा आपसे जुड़ा हुआ। अब देखिए क्या है, यहाँ पर ज़रूरी नहीं है कि लव पार्टनर के लिए ही आप देखें, लेकिन ज़्यादा हमारा जो फोकस होगा वो लव पार्टनर के लिए ही होगा, क्योंकि ज़्यादातर लोग यही जानना चाहते हैं। लेकिन अगर हमें कुछ दोस्ती के लिए दिखा या फिर जैसा भी रिश्ता जिसके साथ भी आपका है, वो हम आपको ज़रूर बता देंगे कि आपके बारे में वो क्या सोचते हैं, उनका अगला स्टेप क्या होगा। तीन नंबर हैं, सबसे पहले हम स्टार्ट करेंगे नंबर फर्स्ट। आइए जानते हैं हम हमें क्या पता चलता है कि वो आपके बारे में क्या सोचते हैं। सबसे पहले नंबर फर्स्ट, आइए देखते हैं आपके पर्सन आपके बारे में क्या सोचते हैं। आपके बारे में बहुत पॉजिटिव उनको लगता है कि आप उनको बहुत पसंद करते हैं, आप उनकी तरफ आना चाहते हैं, उनसे बात करना चाहते हैं, न्यू स्टार्ट चाहते हैं। बहुत ज़्यादा आपको लेके मतलब उनके मन में है कि आप उनको बहुत पसंद करते हैं और आपकी तरफ से बिल्कुल कोई धोखा नहीं है, बहुत सच्चा वाला प्यार है आपके बारे में, वो ये सोचते हैं। ठीक है, आइए देखते हैं वो आपके बारे में क्या सोचते हैं, मतलब वो उनकी खुद की फीलिंग क्या है आपको लेकर। पॉजिटिव है, ये भी इंसान ना आपकी तरफ आना चाहते हैं, जैसा आप सोच रहे हैं वैसा वो भी सोच रहे हैं आपके लिए। वो जैसा आपको समझ रहे हैं वैसा ही वो अपनी भी एनर्जी को आपके प्रति रख रहे हैं। वो सब कुछ छोड़ के आपकी तरफ आना चाहते हैं, आपसे रिश्ता बनाना चाहते हैं। इनका अगला कदम क्या होगा ये देख लेते हैं। ऐसा लग रहा है ना कि आपका ये जो रिश्ता है ना इनके साथ, तो वो बहुत अच्छा नहीं रहा है, लेकिन बहुत मजबूत रहा है। आपने अच्छा वक्त नहीं बिताया साथ में। बहुत बार ऐसा हुआ है कि आपने सोचा है कि ये रिश्ता समाप्त कर दें, उन्होंने सोचा है कि रिश्ता समाप्त कर दें, लेकिन जब सोलमेट कनेक्शन होता है ना तो इंसान चाहे जितनी कोशिश कर ले वो रिश्ता टूटता नहीं है। आपके रिश्ते को फिर से एक चांस यहाँ दिख रहा है मुझे मिलता हुआ, क्योंकि आप भी वही चाहते हैं, आपके पर्सन भी वही चाहते हैं, यूनिवर्स भी उनका साथ देंगे, क्योंकि यूनिवर्स भी यही चाहते हैं कि ये रिश्ता बने। फिर से एक मौका मिलना है, बहुत ज़्यादा पॉजिटिव समय इनकी तरफ से। जो नेक्स्ट स्टेप है वो आपकी तरफ आता हुआ आपको अगर उन्होंने कहा, अगर आपको प्रपोज नहीं किया है, शादी के लिए नहीं किया है, या तो फिर प्यार है, फिर प्यार का इजहार नहीं हुआ, तो ये भी यहाँ पर दिख रहा है। अब मान लीजिए कि आपका रिलेशनशिप नहीं है इस व्यक्ति के साथ और आप किसी और चीज़ के लिए देख रहे थे, तो इसमें दिख रहा है कि आपके बारे में सोच रहे हैं कि आप उनकी तरफ दोस्ती का हाथ रखना चाहते हैं, दोस्ती का हाथ बढ़ाना चाहते हैं, रिश्ते को सुधारना चाहते हैं। वो भी यही चाहते हैं आपके साथ कि रिश्ते को सुधारा जाए और उनका नेक्स्ट स्टेप भी यही होगा कि रिश्ते को सुधारा जाए, क्योंकि ये आपके बारे में कुछ भी नेगेटिव नहीं सोच रहे हैं इस समय पर। जो भी कुछ हुआ है पास्ट में वो सब कुछ भूल के आपकी तरफ आना चाहते हैं। वो भी ये जान रहे हैं कि आप भी सब कुछ भूल के उनकी तरफ आना चाहते हैं। अगला स्टेप है कि वो आपकी तरफ आएंगे और कब तक आएंगे, एक हफ्ते का वक्त है यहाँ, हद से हद समय होगा वो एक महीने का होगा। आप देखेंगे परिवर्तन, ठीक है। तो यहाँ पे चीज़ें क्लियर हो गई हैं, जिनको कुछ समझ में ना आया हो फिर से एक बार आप सुनिएगा ज़रूर, आपको सचमुच क्लियर हो जाएगा सब कुछ कि मैंने क्या बताया। क्योंकि कभी-कभी क्या होता है ना, जब रीडिंग थोड़ी सी लॉन्ग हो जाती है तो उसमें कंफ्यूजन आ जाती है, ठीक है। अब हम देखेंगे नंबर सेकंड जिसने भी चुना है कि आपके पर्सन क्या सोच रहे हैं, साथ में आपके बारे में क्या सोच रहे हैं, रिश्ते को लेके क्या सोच है उनकी, उनका अगला स्टेप क्या होगा। नंबर सेकंड जिसने भी चुना है। आइए अब हम आपके लिए देखते हैं हमें क्या पता चलता है। जल्दी से वीडियो को लाइक कीजिएगा, एनर्जी से कनेक्ट होना है तो कमेंट नहीं करते हैं तो करना स्टार्ट कीजिए अगर आप चाहते हैं कि जो भी कुछ आप सुन रहे हैं वो आपकी लाइफ में ज़रूर हो। आइए देखिए वो आपके बारे में क्या सोच रहे हैं। अभी थोड़ा सा आपको लेकर उनके मन में है कि आप बहुत निराश हैं, ठीक है, और बहुत परेशान हैं, बहुत मिस कर रहे हैं अपने पर्सन को। वो क्या सोच रहे हैं, वो भी आपकी ओर आना चाहते हैं, ठीक है, रिश्ते को सुधारना चाहते हैं, लेकिन थोड़ा सा इनको समय लग रहा है, थोड़ा सा इनको वक्त चाहिए चीज़ों को सब कुछ सुधारने के लिए, ठीक है। तो यहाँ पे उनकी एनर्जी भी है। अगला स्टेप देख लेते हैं क्या है। अगला स्टेप बहुत ही एक समझदारी वाला स्टेप होगा, बहुत जल्दीबाजी नहीं है। आपकी पर्सन अभी इस रिश्ते में थोड़ा और वक्त लेना चाहते हैं, मजबूत बनाना चाहते हैं। देखिए रिश्ता तो बहुत मजबूत है आपका। आपके बारे में वो ये भी सोच रहे हैं कि इस समय पे आप बहुत परेशान हैं, उनको मिस कर रहे हैं, उनका वेट कर रहे हैं, उनकी ओर से कॉल का, मैसेज का। हो सकता है कि ये पर्सन ने आपको ब्लॉक करके रखा है और आप चाहते हैं उनको जल्द से जल्द मतलब वो आपको अनब्लॉक करे। वो ये जान रहे हैं कि आप बहुत दुखी हैं इन सब चीज़ों से, जो भी कुछ आप, वो आपके साथ कर रहे हैं, लेकिन इन सब के पीछे एक वजह है। वो थोड़ा सा अपने वर्क पे ध्यान दे रहे हैं, थोड़ा सा अप, अपनी लाइफ में, अपने करियर पे जो भी वो काम करते हैं उस पर ध्यान देना चाहते हैं, क्योंकि वो जानते हैं कि जब तक इंसान का करियर नहीं सही चलेगा लाइफ में, वो अगर कुछ सोचता है तो उसे कर नहीं पाएगा, जो भी डिसीजन उनके जीवन का होगा जुड़ा हुआ, ठीक है। अगर हम अपने पैरों पे खड़े हैं, मतलब हमारा किसी के ऊपर मतलब एक सहारा नहीं हम बना रहे हैं, किसी को, किसी के सहारे नहीं है, तो लाइफ में चीज़ें अपने हिसाब से होती हैं। जब हम किसी के सहारे होते हैं तो डिसीजन भी किसी के हिसाब से ही लिया जाता है। तो आपके पर्सन बहुत समझदार पर्सन दिखाई दे रहे हैं, उन्हें सब पता है कि लाइफ में किस तरीके से आगे बढ़ना चाहिए।
नेक्स्ट स्टेप बहुत समझदारी वाला होने वाला है। ये नहीं है कि जल्दीबाजी में कोई फैसला ले लेंगे आपके लिए, लेकिन हाँ, ये इतना तो मैं आपको क्लियर कर दूं कि ये इंसान आपको पसंद बहुत करते हैं और आपको लग रहा होगा कि ये आपको पसंद नहीं करते, ऐसा कुछ नहीं है, लेकिन अभी किसी वजह से ये थोड़ा सा रिश्ते में थोड़ा सा वक्त ले रहे हैं। अगर आपका रिलेशनशिप नहीं है और आप फिर भी इस वीडियो को सुन रहे हैं ये जानने के लिए जिसके लिए भी आपने चुना उनके दिल में आपके लिए क्या है, उनके दिल में आपके लिए है कि वो चाहते हैं रिश्ता अच्छा बने, लेकिन उनको ऐसा लगने लगा है कि एक तरफा रिश्ता निभाया नहीं जा सकता है। ठीक है, जब तक आपकी तरफ से कोई एफर्ट नहीं डाला जाएगा वो उनको लगता है कि रिश्ते में कुछ नहीं है। लेकिन अगला स्टेप जो होगा वो अपने हिसाब से लेंगे और रिश्ते के लिए जो बेस्ट होगा वो स्टेप वो लेने वाले हैं। आप समझ लीजिएगा, अगर आपने बहुत सारी गलतियां की हैं तो शायद ये पर्सन अब आपकी गलतियों को माफ़ ना करे। ये चीज़ें यहाँ पर मुझे बहुत क्लियर नज़र आ रही हैं। ठीक है, आइए देखते हैं नंबर थ्री, जिसने भी चुना है अपने पर्सन के लिए जानने के लिए कि उनके दिल में क्या चल रहा है, उनके मन में क्या चल रहा है आपके लिए, और वो आपके बारे में क्या सोच रहे हैं, आपके लिए क्या सोच रहे हैं, अगला स्टेप क्या है। उससे पहले आपसे छोटी सी रिक्वेस्ट है, जल्दी से वीडियो को लाइक कीजिए। अगर एनर्जी से कनेक्ट होना है तो कमेंट ज़रूर किया कीजिए, अगर आप चाहते हैं कि वीडियो जो भी आप देखते हैं वो आपकी लाइफ में ज़रूर हो तो। आइए देखिए वो आपके बारे में क्या सोच रहे हैं। आपके बारे में सोच रहे हैं कि आप इस समय पे अपनी लाइफ में बहुत खुश हैं और मतलब वेट कर रहे हैं, इंतज़ार कर रहे हैं, उनका कर रहे हैं, वो भी हमें पता चलेगा। लेकिन उनको लग रहा है कि अभी आप अपने लाइफ में जो आप करना चाहते थे आप कर रहे हैं और सब कुछ बहुत परफेक्ट है आपके जीवन में, आप खुश हैं। क्वीन ऑफ पेंटिकल की एनर्जी है, वो ऐसा भी देख रहे हैं कि मतलब आप अपने पैरों पे खड़े हैं, आपका करियर अच्छा चल रहा है, आप बहुत अच्छे इंसान हैं, आत्मविश्वास से भरे हुए हैं, ऐसा वो देख रहे हैं। आइए देखते हैं वो रिश्ते को लेके क्या सोच रहे हैं, जो भी रिश्ता आपका इनके साथ है। थोड़ा सा ये निराश हैं और पिछली बातों को सोचते हैं, मतलब पुराना समय जो बीता है, जो शायद समय था वो निकल गया, उसको अपने लिए एक होता है ना, इंसान सोचता है कि वो वक्त निकल गया, तो उनको लगता है कि जो चीज़ें छूट गई उनके हाथों से, जो पल उनके हाथों से निकल गए हैं, उसके बारे में सोच के थोड़ा सा परेशान है। वो चाहते थे कि अच्छा समय बीते आपके साथ, जो भी रिश्ता आपका इनके साथ है, लेकिन उस उस चीज़ को सोचते हैं तो थोड़ा निराश हो जाते हैं। लेकिन फिर भी इनको इतना यकीन है कि जो भी वक्त अब बदला है तो उसे अच्छे से आपके साथ जीवन में वो आगे बढ़ेंगे। आइए देखते हैं इनका अगला स्टेप क्या है, कुछ चीज़ें थोड़ी सी और क्लियर हो जाएंगी। पेज ऑफ कप की एनर्जी है। अचानक से कुछ स्टेप ये पर्सन लेंगे और बहुत अच्छा स्टेप होगा, बहुत पॉजिटिव स्टेप दिख रहा है यहाँ पे।
देखिए, ये इंसान निराश तो बहुत ज़्यादा, इनको ऐसा लगता है इन्होंने जीवन में बहुत कुछ खो दिया है, बहुत मतलब इन्होंने जो भी रिश्ते बनाए हैं अपने लाइफ में, जो भी रिश्ते इनके करीबी रहे हैं, किसी ने भी इनका साथ नहीं दिया। ये बहुत दुखी हैं इंसान। इस रिश्ते को भी लेके दुखी इसलिए हैं क्योंकि एक होता है ना, इंसान किसी को अच्छा समय दे रहा है अपना, मतलब किसी के लिए कुछ कर रहा है, बदले में उसको कुछ नहीं मिल रहा है। तो ऐसा ही अभी इस समय भी ये बहुत निराश है। सोचते हैं कि सब चीज़ें मैंने की तो क्यों की, इस तरीके की चीज़ें सोच रहे हैं, कुछ गलतियों के बारे में सोच रहे हैं, गलतियाँ नहीं कहेंगे, रिश्तों के बारे में सोच रहे हैं, क्योंकि यहाँ पे फाइव ऑफ कप की एनर्जी है, जो चीज़ अब इनके लाइफ में नहीं है उसके बारे में सोच रहे हैं। आपको देख रहे हैं बहुत अच्छा, मतलब आप एक बहुत केयरिंग नेचर के इंसान होंगे, इनके लाइफ में एक सपोर्ट सिस्टम के जैसे होंगे, एक ऐसा इंसान जो बहुत केयर करता है, बहुत प्यार करता है, ऐसा वो आपको देख रहे हैं और इनके लिए वेट कर रहा है, ऐसा वो सोचते हैं कि आप इनका वेट कर रहे हैं। पेज ऑफ कप की एनर्जी है। आने वाले एक महीने में ये इंसान आपके इस तरफ एक बहुत ही पॉजिटिव स्टेप लेने वाले हैं, बहुत पॉजिटिव स्टेप, परिवर्तन, ठीक है। क्वीन ऑफ कप, ठीक है। तो ये इंसान, हम थोड़ा सा डिस्कनेक्ट हो गए, तो क्वीन ऑफ कप की एनर्जी है, बहुत जल्द एक हफ्ते, एक हफ्ता नहीं कहेंगे, एक महीना, ठीक है, एक महीने में आपके पर्सन एक बहुत ही एक मजबूत फैसला, एक बहुत ही मजबूत स्टेप लेने वाले हैं, बहुत ही पावरफुल स्टेप लेने वाले हैं। काफ़ी अच्छा चेंज इस स्टेप का दिखेगा भी। क्वीन ऑफ कप की एनर्जी है, एक ऐसी सोच जो बदली नहीं जा सकती, एक ऐसा स्टेप जो बदला नहीं जा सकता, ये नज़र आ रहा है। आपकी ओर आते हुए नज़र आ रहे हैं, आपसे जुड़ा हुआ फैसला लेते हुए नज़र आ रहे हैं। आपको लगेगा कि अचानक से चीज़ें हुई हैं, लेकिन चीज़ें अचानक से नहीं हुई हैं, ठीक है। माइंड में इंसान के था ये, जो भी स्टेप ही लेंगे आपको पता चल जाएगा एक महीने में, एक महीने का वक्त दिख रहा है। उम्मीद करते हैं एनर्जी आपसे कनेक्ट हुई होगी। अगर कनेक्ट हुई है तो प्लीज़ लाइक कमेंट सब्सक्राइब कीजिएगा। हम मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में। Bye friends.